हेलो दोस्तों, दिल की गहराई से आप लोग का बहुत बहुत स्वागत है, क्योंकि आप अपना कीमती वक्त निकाल कर आते हैं वीडियो देखने के लिए। और इस चैनल में मैं कोशिश करता हूं कि एक दिन पहले बता दूं कि कौन सा शेयर का प्राइस ऊपर जाने वाला है या फिर नीचे जाने वाला है। इससे होगा क्या कि आप लोग नीचे खरीदोगे और ऊपर बेचोगे, और जब ऊपर से नीचे गिरने वाला रहेगा स्टॉक तो आपने ऑलरेडी तो ऊपर बेच दिया है, सेल कर दिया है, तो अगर स्टॉक नीचे गिरता भी है तो आपको कोई टेंशन नहीं होगा। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए यहाँ पर, ताकि मैं एक दिन पहले ही आपको नाइट में नोटिफिकेशन भेज पाऊँ। आपको कुछ करना नहीं होगा, मुझे करना है। मैं आपको टाइम से नोटिफिकेशन भेजूंगा और आपको कुछ करना नहीं है, बस दो मिनट लगेगा, आप वीडियो फास्ट करके देख लीजिएगा, बस काम खत्म हो जाएगा। तो आज मैं आपको क्या बताने वाला हूँ, देखिए आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि एक छोटा सा पेनी स्टॉक, छोटा सा का मतलब मैं आपको बता दूँ बहुत छोटा है, और वो दस परसेंट का डिविडेंड निकाल के देता है, दस परसेंट से ज़्यादा। मतलब मैं खुद भी शौक हूँ। तो देखो आज क्या है, सैटरडे संडे मार्केट का हॉलीडे है, तो मैंने सोचा कि कुछ नया रिसर्च किया जाए, मैंने सोचा कि कुछ नया ढूंढा जाए, तो बस देख रहा हूँ, देख रहा हूँ और उसी चीज़ के बारे में आपको बता रहा हूँ। लेकिन ये खरीदना नहीं है आपको, ठीक है, खरीदना नहीं है, मैं आपको पहले बता रहा हूँ, जानकारी लेना है आपको। क्या खरीदना है वो मैं डायरेक्ट बोल देता हूँ, खुले जबान से मैं आपको बोल देता हूँ कि हाँ भाई ये खरीद सकते हैं, लेकिन कुछ नॉलेज के लिए भी होना चाहिए, हर वक्त पैसे के लिए नहीं, ठीक है ना। तो नॉलेज के लिए बता रहा हूँ। सबसे पहले तो मैं आपको उसका प्राइस दिखा देता हूँ, आप लोग यहाँ पर देख लीजिएगा। तो इसका प्राइस है twenty four rupees, twenty four rupees है, और पिछले छः महीने में इसने तो लगभग पचास परसेंट का रिटर्न दिया है। अगर आप लोग इसको नीचे से देखोगे तो नीचे से सौ दो सौ परसेंट का रिटर्न दे रखा है। अब ऊपर से गिरावट भी देखने को मिल रही है, लेकिन पिछले एक साल से देखोगे तो बिल्कुल फ्लैट, पिछले पाँच साल से देखोगे तो बिल्कुल फ्लैट। हालांकि ऊपर से नीचे तक जो गिरावट हुई है वो बड़ी गिरावट हुई है, सिक्सटी परसेंट सेवेंटी परसेंट का गिरावट है। लंबे समय की बात करते हैं तो देखो लंबे समय में क्या होता है कि ये स्टॉक ज़्यादातर नीचे ही चलता है। देखो बीच बीच में एक एक बड़ी जंप आती रहती है, बीच बीच में यहाँ से देखो तो बड़ी जंप आती रहती है, नहीं तो फिर फ्लैट यहाँ पर काम काज होता रहता है। इस कंपनी का नाम आप लोग जानना चाहते हो, मुझे पता है यहाँ पर, ठीक है। तो कंपनी का नाम देख लीजिए, स्टैंडर्ड इंडस्ट्री लिमिटेड। तो अगर आप लोग यहाँ देखिएगा, सबसे पहले मैंने आपको बताया केवल 155 करोड़ का मार्केट कैप है, मतलब बहुत छोटी सी पिद्दी सी कंपनी है भाई। कंपनी डिविडेंड देख लीजिए ten point four percent, ten point four percent मतलब टेन परसेंट से ज़्यादा। अच्छा देखो देखो ये वीडियो स्टॉप करते, वीडियो स्टॉप करते मैं आपको कुछ यहाँ पर बताता हूँ। आप लोग, आप लोग एक साल के अंदर कितना डिविडेंड अर्न कर लेते हो? मैं बताऊं मैं कितना अर्न कर लेता हूं, तो मैं पाँच हज़ार रुपये से दस हज़ार रुपये हर साल अर्न कर लेता हूं। मतलब इस साल से मैं जो है पाँच हज़ार रुपये से लेकर दस हज़ार रुपये तक जो मैं, नहीं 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 मिनिमम मैं आपको बताना चाहता हूँ सेवन थाउजेंड रुपीज़, गलत बोल दिया मैंने आपको। मिनिमम जो है सेवन थाउजेंड रुपीज़ से लेकर कम से कम तो मैं अठारह हज़ार रुपये तक जो है मैं डिविडेंड कमाता हूँ हर साल। ये, ये साल का रिकॉर्ड है। मैं आने वाले 2024 या 2025, अब मैं आपको बता देता हूँ कि आने वाले पाँच सालों के अंदर मैं हर साल एक लाख रुपए का डिविडेंड जनरेट करूँगा हर साल। अब आप लोगों को लग रहा होगा कि मैं झूठ बोल रहा हूँ, मैं गलत बोल रहा हूँ, मैं सच बोलूँ ये चीज़ मुझे खुद ही नहीं पता था। अब बोलोगे कि आपको पता कैसे चला? इनकम टैक्स जब मैं भरने जा रहा हूँ तो मेरा सीए बोल रहा है कि भाई आपने इन, केवल डिविडेंड से इतना पैसा कमाया, मैं तो सोच ही नहीं सकता। तो मुझे बाद में मैंने देखा भाई वहाँ लिस्ट दिखाया क्या, जब टैक्स भरते हो ना तो सरकार को एक्स्ट्रा टैक्स देना पड़ता है डिविडेंड से, वहाँ से दो बार आपको टैक्स देना पड़ता है, ठीक है ना। तो वहाँ पर मैंने चेक किया, मैं आपको प्रूफ के तौर पे एक या दो दिन के अंदर दिखाऊंगा, मैं प्रॉमिस बोल रहा हूँ, मैं आपको दिखाऊंगा, मैं इतना ज़्यादा डिविडेंड अर्न करता हूँ। तो ये कंपनी, अब आ जाते हैं वापस टॉपिक पे, तो ये देख सकते हैं, सॉरी ये है डिविडेंड यहाँ पर। कंपनी की ताकत तो देखिए, रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड ढाई सौ परसेंट है, रिटर्न ऑन इक्विटी 376% है, ज़्यादा है बहुत। तो ये क्या करती है कंपनी, ट्रेड करती है, क्लोथ हो गया, सॉल्ट हो गया, ये सारी चीज़ों को बेचती है यहाँ पर। यहाँ पर देख सकते हैं क्या क्या है प्रोडक्ट भी आपको बताया जा रहे हैं, क्लोथ है, कॉटन है, टेक्सटाइल है, टॉवल है, बेडशीट है, ये फैब्रिक है, कॉटन, ये सारी चीज़ें आपको बताया जा रहा है, धोती वगैरह। तो आप देख लीजिए वो प्रोडक्ट आपको मुझसे ज़्यादा जानकारी होगा आपको। और केवल मैं आपको बता दूं, ये डेढ़ सौ दो सौ करोड़ की कंपनी है, 98 करोड़ का तो इन्होंने इन्वेस्टमेंट ही कर रखा है, देख लीजिए। इक्विटी में, म्यूचुअल फंड में। इस कंपनी की दो सब्सिडरी कंपनी भी है। मैंने यहाँ पर क्या बोलते हैं हम, डिविडेंड चेक करने के लिए मैंने दूसरा वेबसाइट भी इस्तेमाल किया, वहाँ पर भी सेम दिखा रहा है, सेम दिखा रहा है। अगर रियलिटी में सही है, अगर रियलिटी में ये कंपनी डिविडेंड इतना अच्छा खासा देती है, तो मैं आपको बता दूं कि हमें इस प्राइस पे ख़रीद के अभी ट्वेंटी फोर रुपीज़ है। अगर सच में ये इतना ज़्यादा डिविडेंड दे रही है तो हमें क्या करना चाहिए आप लोगों को पता है? इंतज़ार करना है कि ये स्टॉक पंद्रह रुपये के बाजू में कब आ जाए, और पंद्रह रुपये के बाजू में आ जाए तो छोड़ दो, फिक्स रिटर्न निकाल के देगा, फिक्स रिटर्न। और यहाँ पे देख सकते हैं 2017 में, 18 में, 19 में, 22 में, 22 में, ये देख सकते हो कितना कितना आपको डिविडेंड दे रहा है यहाँ पर, ठीक है। कुछ लोग बोलेंगे सर डिविडेंड का एक ऐसा स्टॉक बताओ जो बहुत ही अच्छा हो और रियलिटी में प्रॉफिट दे, तो पेनी स्टॉक को छोड़ दीजिए, उसको छोड़ दीजिए, केवल नॉलेज के लिए मैं बता रहा हूँ। Vedanta, Vedanta two twenty eight rupees हमारे फेवर में मिल रहा है। साथ में ये कंपनी आपको कितना डिविडेंड निकाल के देती है पता है? 19.8%। ये रियलिटी है। 6000 करोड़ रुपए का कंपनी डिविडेंड देती है। हिंदुस्तान जिंक या कोई और कंपनी है जिनसे ये काफ़ी बड़ा 5000 या 4000 करोड़ का तो ये कंपनी खुद ही डिविडेंड लेती है। ये चीज़ पता है आपको? ये दूसरे कंपनी में लगभग 40% या 50% स्टेक खरीद लिया है और वहाँ से बहुत बड़ा इनको डिविडेंड मिलता है हर साल, और उसी वजह से देखिए इतना जो है डिविडेंड ये आप लोग को देता है ये कंपनी। रियलिटी में, रियलिटी में मैं आपको बोल रहा हूँ, वेदांता जो कि चीप मैन्युफैक्चरिंग में किंग बनने वाला है, यहाँ से ये जो दिख रहा है ना टू हंड्रेड ट्वेंटी रुपीज़ का स्टॉक, ये चार सौ रुपया हो जाएगा, चार सौ रुपये भी हो जाएगा और डिविडेंड भी मिलेगा, दोनों तरफ से बेनिफिट। तो डिविडेंड के रूप में ये स्टॉक बेस्ट है। आप कमेंट करके मुझे बताइए कि आपको कैसे स्टॉक पसंद है, मैं सारे कमेंट रिप्लाई दूंगा। Bonus, stock split, dividend, right issue या फिर ग्रोथ वाले स्टॉक, आप कमेंट करके मुझे बताइए अपना जो भी डिज़ायर है, नीड है, मैं पक्का उसके ऊपर वीडियो बनाऊंगा।